हाय गाइस, मैं हूं अनिल और आप देख रहे हो ए के दी टेक्निकल। दोस्तों Infinix zero eight i कल पाकिस्तान में लॉन्च हो चुका है, जिसकी प्राइस है पैंतीस हज़ार। अब इस फोन की जो प्राइस है वो कंफर्म नहीं हो सकता है, तैंतीस हज़ार का आ जाए या चौंतीस का या पैंतीस का। अगर उससे सस्ता मिलता है तो क्या ये वैल्यू फॉर मनी होगा, क्या फीचर्स इसके मैच हैं Infinix zero eight i से और क्या ये हमें लेना चाहिए नहीं, सारा कुछ बताऊंगा इस वीडियो में। अब जो Tecno Camon sixteen की जो सीरीज़ है उसमें बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन है लोगों को, क्योंकि इंडिया में यही phone Tecno Camon sixteen special edition S E के नाम से लॉन्च हो चुका है, जिसमें MediaTek Helio G seventy है, एटीन what की फास्ट चार्जिंग है, सेम फीचर्स हैं जैसे Infinix Note seven में हमें देखने को मिले थे। अब Camon sixteen की जो स्पेशल एडिशन में उसमें जो फिंगरप्रिंट है वो रेयर माउंटेड है, Infinix Note seven में साइड माउंटेड है। अब Camon sixteen special edition कब लॉन्च होगा उसके बारे में टेक्नो ने नहीं बताया। आज इस वीडियो में हम कंपेयर करेंगे Tecno Camon sixteen versus Infinix zero eight i। अबे इंट्रो लगा यार। दोस्तों दोनों ही फ़ोन में आपको एंड्रॉइड टेन ओएस देखने को मिलेगा और Infinix का जो कस्टम you आई है एक्स ओ एस और टेक्नो का जो हाई ओ एस है वो देखने को मिलेगा। दोनों ही फ़ोन में six point eight five inches का full H D plus ninety hertz का डिस्प्ले है, I P S L C D screen है और यहाँ पर वन एटी हर्ट्ज का टच सैम्पलिंग रेट है, जिससे आपका गेमिंग एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा होने वाला है। अब आते हैं कैमरास पे। इसके जो बैक कैमरास होने वाले अड़तालीस मेगापिक्सल का मेन सेंसर होगा और बाकी सेंसर इन्होंने नहीं बताया। सोलह मेगापिक्सल की यहाँ पर सेल्फी भी है। अब कैमरा में मैं विनर समझूंगा Tecno Camon sixteen को। वो क्यों? क्योंकि इसके अंदर जो टेक्नोलॉजी यूज़ की है वो टाइवोस की यूज़ की हुई है, जिनमें मतलब आपको आई फोकस अच्छा देखने को मिलेगा और भी काफ़ी अच्छे अच्छे फीचर्स हैं। अब वो तो टेस्टिंग के दौरान पता पड़ेगा कौन सा अच्छा है। दोनों में ही आपको आठ जी बी रैम, एक सौ अट्ठाईस जी बी की स्टोरेज देखने को मिलेगी। हीलियो जी नाइन्टी टी का प्रोसेसर है, तैंतीस वाट की फास्ट चार्जिंग है और पैंतालीस सौ एम एच की बैटरी है। तो यहाँ पर ओवरऑल दोनों की ही स्पेसिफिकेशन ऑलमोस्ट सेम है, लेकिन अगर कैमरास में टेक्नो ने काफ़ी अच्छा काम किया हो, टाइवोस की टेक्नोलॉजी को अच्छे से एनहेंस किया हो, तो Tecno Camon sixteen perfect winner है। वैसे तो दोनों ही फ़ोन्स काफ़ी अच्छे होने वाले हैं, अब डिपेंड करता है किसकी कैमरा क्वालिटी अच्छी है और क्या Tecno Camon sixteen चौंतीस से पैंतीस हज़ार आएगा। अगर आएगा तो वो क्लियरली विनर होगा, अगर इससे थोड़ी सी भी ऊपर प्राइस गई तो it will be over price. अब देखते हैं क्या बाजी चलती है इन दोनों के बीच में। ओवरऑल दोनों ही काफ़ी डिसेंट फ़ोन होने वाले हैं, काफ़ी अच्छी स्पेसिफिकेशन है, काफ़ी ज़्यादा कूल फ़ोन्स है दोनों। डिज़ाइन के बारे में बात करूँ तो मुझे ज़ीरो एट की डिज़ाइन थोड़ी सी अच्छी लगी as compare to Tecno Camon sixteen. अगर मैं अपना प्योर ओपिनियन दूँ तो अगर Tecno Camon sixteen का जो कैमरा सेटअप है अच्छा होगा तो मैं उसी के साथ ही जाऊंगा, क्योंकि प्राइस दोनों की ऑलमोस्ट सेम होने वाली है। दोनों में ही आपको साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट देखने को मिलेगा और यहाँ पे आप डुअल सिम के साथ जो है मेमोरी कार्ड भी लगा सकते हो। कैमरा में काफ़ी अच्छे फीचर्स है, जैसे nine sixty frame से स्लो मोशन वीडियो में बोके इफेक्ट, आई फोकस जो है वो Tecno Camon sixteen में काफ़ी अच्छा होने वाला है टाइवोस की टेक्नोलॉजी की बेस पर। बैक कैमरा से आप फोर के तक रिकॉर्डिंग कर सकते हो दोनों ही फोन्स में। एंड यहाँ पे आपको स्टेबलाइजेशन भी देखने को मिल जाएगी। टेक्नो को मैं एक ही चीज़ कहूँगा कि इसकी जो प्राइस है वो पैंतीस हज़ार से नीचे होनी चाहिए, नहीं तो ये मार्केट में नहीं चल पाएगा। और नेक्स्ट मंथ में या उससे आगे दिसंबर में ये Realme seven series या फिर Redmi Note ten series भी आ जाएगी, वो भी बाद में मार्केट कैप्चर कर लेगी। लेकिन अभी ये लॉन्च होते हैं तो These will be killer of this Pakistani markets. काफ़ी अच्छी स्पेसिफिकेशन है, काफ़ी अच्छे ऑप्शन है, काफ़ी अच्छे अच्छे camera features, fast charging, everything काफ़ी अच्छी लगी मुझे। कोई बुरी चीज़ मुझे इन दोनों फ़ोन्स में नहीं लगी। MediaTek Helio G ninety T आपका गेमिंग एक्सपीरियंस अच्छे से एनहेंस कर देगा। तो वीडियो में तो लाइक करो। अब देखना ये कि Camon sixteen special edition कब आता है मार्केट में, क्या ये टक्कर देगा Infinix Note eight को। अगर इसकी कैमरा Infinix Note eight से अच्छी हुई तो लोग इसे ही बाय करेंगे, Note eight को स्किप कर देंगे। सो, क्या आप मुझसे एग्री करते हो? कमेंट्स में लाजमी बताना। वीडियो पसंद तो लाइक करो, कमेंट में तो आपको वीडियो कैसी लगी एंड thanks for watching.
Through the wastelands, through the highways, and on.